Hi everyone, PHP project के लास्ट पार्ट में हम लोगों ने सबमिट आंसर वाली फंक्शनैलिटी बना ली थी। अब हम लोग उन आंसर्स को डिस्प्ले करवाएंगे question के नीचे। सो, उसके लिए क्या-क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले एक आंसर्स के लिए पेज बनाना पड़ेगा, then database में से आंसर्स को गेट करेंगे, थोड़ी बहुत स्टाइल ऐड करेंगे, पूरे फ्लो को टेस्ट करेंगे कि सब कुछ सही से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। ये PHP project की प्लेलिस्ट है जो आपकी डेफिनेटली हेल्प करने वाली है PHP के प्रोजेक्ट में, जॉब में, इंटरव्यूज़ में। सो पूरी प्लेलिस्ट देखना, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया। सो, अब सबसे पहले हम लोग एक न्यू पेज बना लेते हैं और इस पेज का मैं यहाँ पे नाम रखता हूँ answers dot P H P dot P H P और इसके अंदर सबसे पहले एक डिव लेके कंटेनर बना लेते हैं। कंटेनर में क्या टाइपो है, then हम लोग यहाँ पे एक और डिव लेंगे और ये डिव हम लोग बाद में लेंगे, अभी नहीं ले रहे हैं। Then मैं यहाँ पे एक एच फाइव टैग ले लेता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ आंसर्स, ऑलराइट, एंड यहाँ पे आप चाहो तो सेमीकोलन भी लगा सकते हो। अब मैं इसको इंपोर्ट करने वाला हूँ question detail dot P H P वाली फाइल के अंदर। सो, जो ये फॉर्म है ना, इसके जस्ट ऊपर यहाँ पे मैं एक इंक्लूड टैग लगाता हूँ एंड टैग क्या लगाता हूँ, एक इंक्लूड फंक्शन यूज़ करता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ answers dot P H P. So let's see कि क्या हम लोग यहाँ पे इस पेज को गेट कर पा रहे हैं। आप यहाँ पे देख रहे हो आंसर्स वाली जो पेज हमारा यहाँ पे इंपोर्ट हो चुका है। सो, अब हमें क्या करना है, इस आंसर्स वाले पेज के अंदर सबसे पहले डेटाबेस यहाँ पे ऑलरेडी इंपोर्टेड है इस वाली फाइल के अंदर, तो मुझे यहाँ पे इंक्लूड करने की जरूरत है नहीं, डेटाबेस वाली फाइल को ही ऑलरेडी इंक्लूडेड है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, PHP के टैग्स लगाता हूँ बेसिकली, एंड यार ये ऑटो करेक्ट भी ना, एंड then यहाँ पे सबसे पहले क्वेरी बना लेते हैं, query equal to select star from table name which is answers. ये हम लोगों ने लास्ट वाले पार्ट में बनाई थी, आपको ध्यान होगा, राइट, ये वाली, राइट। वेयर यहाँ पे हमें वही क्वेश्चंस चाहिए जो इस, वही आंसर्स चाहिए जो इस question से रिलेट करते हैं, और वो कैसे निकलेंगे, इस question आईडी के बेस के ऊपर। सो मैं यहाँ पे करूँगा where question underscore ID equal to dollar Q I D. अब ये क्यू I D कैसे निकालेगी, देखो यहाँ पे क्यू I D हम लोग ऑलरेडी यूज़ कर रहे हैं जो कि हमें यहाँ पे इंडेक्स वाली फाइल से मिल रही है। अगर आप लोग इंडेक्स वाली फाइल देखोगे ना तो यहाँ पे देखो हमारे पास एक क्यू I D है। ये क्यू I D हम लोगों ने पास करी question डिटेल में because ये वाली फाइल इंक्लूड हो रही है यहाँ पे, राइट। आफ्टर that हम लोग आ, इस सेम आईडी को यूज़ कर रहे हैं आंसर्स के अंदर। सो यहाँ से हमें जितने भी आंसर्स होंगे इस question के वो मिल जाएंगे, ऑल राइट। Then simply हम लोग यहाँ पे एक रिजल्ट वेरिएबल ले लेते हैं एंड यहाँ पे लिखेंगे डॉलर क्वेरी, then यहाँ पे हम लोग यूज़ करेंगे एग्जीक्यूट, सॉरी यहाँ पे डॉलर कनेक्शन आएगा, डॉलर कनेक्शन देन क्वेरी इस तरीके से, और क्वेरी वाला वेरिएबल हम लोग यहाँ पे यूज़ कर लेंगे। ऑलराइट, इसके बाद जो हमें रिजल्ट मिल रहा है इसके अंदर आप लोग फॉर ईच लगा सकते हो। तो मैं यहाँ पे एक फॉर ईच लूप लगाता हूँ और फॉर ईच लूप हमारे बेसिकली क्या करेंगे, जो रिजल्ट है ना इससे डेटा को गेट करेंगे। की वगैरह हमें नहीं चाहिए, इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ। यहाँ पे डायरेक्टली मैं कर देता हूँ एस डॉलर रो, राइट, इस वैल्यू वगैरह को भी हटा देता हूँ, इसकी भी हमें ज़रूरत नहीं है। एंड देन हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले आंसर्स निकालेंगे। आंसर, और आंसर में कहाँ से मिलेंगे, डॉलर रो से, ठीक है, रो एंड देन यहाँ पे आंसर। ओके, एक बार के लिए इसको एको करवा के देखते हैं कि हमें यहाँ पे कुछ मिल भी रहा है कि नहीं मिल रहा। देन हम लोग आगे करते हैं। देखो यहाँ पे question मिल गया, ये हमारा question है, इस पीएचपी इसकी आईडी वन है, तो वन आईडी के साथ में हमारे कितने आंसर्स हैं, दो आंसर हैं। यहाँ पे दिस इज सेकंड आंसर और ये, तो आप यहाँ पे देख सकते हो दिस इज सेकंड आंसर, ये भी आ गया, बट एक ही लाइन में आ रहे हैं बिकॉज इनको भी थोड़ा सा फिक्स करना पड़ेगा हमें अभी प्रॉपरली, राइट। सो देन हम लोग क्या करेंगे, आप चाहते हो तो यहाँ से आईडी भी ले सकते हो, बट आईडी की हमें जरूरत है नहीं। तो सिंपली आप क्या करोगे, यहाँ पे एको ना करवा के एक और लाइन में एको करवाओ एंड इसके अंदर मैं यहाँ पे सिंपली डिव ले लेता हूँ। इस डिव को हम लोग यहाँ पे क्लोज भी कर देंगे साथ के साथ इस तरीके से। एंड देन इसके अंदर हम लोग एक क्लास दे देते हैं यहाँ पे रो, एंड इसके अंदर सिंपली हम लोग एक पी टैग ले सकते हैं। इसको मैं यहाँ पे बंद कर लूँगा पी टैग को, और यहाँ पे हम लोग आंसर प्रिंट कर देंगे डॉलर आंसर इस तरीके से। देन इसको सेमीकोलन के साथ बंद करेंगे और आप देख सकते हो दोनों आंसर्स हमें यहाँ पे दिख रहे हैं। बट मैं थोड़ी बहुत यहाँ पे स्टाइल ऐड करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे एक क्लास ऐड कर लेता हूँ। बेसिकली मैं इस क्लास का नाम यहाँ पे कर लेता हूँ आंसर रैपर, राइट। और इसको मैं उठा के ले चलता हूँ हमारी स्टाइल वाली फाइल के अंदर इस तरीके से। एंड यहाँ पे हम लोग इसका थोड़ा सा स्टाइल कर देंगे। एक तो हमें यहाँ पे इसका बॉर्डर डालना है बॉटम, आप चाहो तो अपने हिसाब से भी स्टाइल कर सकते हो, इसमें कोई पिक्सल कोई इशू नहीं है, बट स्टिल मैं यहाँ पे थोड़ा बहुत स्टाइल खुद से करने की कोशिश करता हूँ। आप इसको अगर बेटर स्टाइल कर पाओ तो कर लेना। रीज़न इसका ये है कि थोड़ी बहुत स्टाइल तो चलेगी, बट ज़्यादा टाइम स्टाइल पे वेस्ट करूँगा तो आप पीएचपी की बजाय कहीं और ही चले जाओगे। सो बेटर यही है। तो देन यहाँ मैं यहाँ पे पैडिंग भी दे देता हूँ फाइव पिक्सल। देन हम लोग यहाँ पे आते हैं एंड मुझे लगता है ना ये कैश वैश का इशू है, फाइल तो हमने सारी सेव करके रखी हुई है।
हाँ अब आप देख सकते हो यहाँ पे हमारे अंडरलाइन क्वेश्चंस भी आ रहे हैं, ठीक है। ऑल राइट, बट मैं चाहता हूँ कि जो ये क्वेश्चंस है ना थोड़े से साइड में हटके आएँ, थोड़े से इधर आएंगे तो बेटर रहेगा, बिकॉज जस्ट नीचे आ रहे हैं, पता नहीं चल रहा कि कहाँ से question स्टार्ट हो रहे हैं, कहाँ पे एंड हो रहे हैं। सो थोड़ी सी हम लोग और स्टाइल ऐड करते हैं, एक दो लाइन। तो आप बेसिकली क्या कर सकते हो, यहाँ पे आंसर्स के जस्ट ऊपर एक डिव ले लो, इसको हम लोग क्लोज कर देते हैं नीचे, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। देन यहाँ पे क्लास लेंगे, क्लास हमें यहाँ पे दो ऐड करनी है। पहली क्लास तो मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ offset, offset S M one add कर देता हूँ। जैसे मैं इसको वन को ऐड करूँगा, ये थोड़ी सी स्टाइल हमारे इधर खिसक के आ गई है, राइट, ये थोड़ा सही लग रहा है। बट अगर ये क्वेश्चंस काफ़ी लेंथी होंगे तो क्या बाहर जाएंगे? लेट मी सी कि अगर हमें कुछ और क्लास चाहिए तो जी नहीं, बाहर तो ये नहीं जाने वाले, ठीक है, यहीं तक रहेंगे। सो बेटर है। अब मैं यहाँ पे कुछ एक और आंसर लिखता हूँ, यहाँ पे कर देता हूँ it's depending on your interest, ये मैं कर देता हूँ। एंड जैसे मैं इसको सबमिट करूँगा, इसका आंसर मुझे यहाँ पे ऐड होके दिख गया, आप यहाँ पे देख भी पा रहे हो। सो, किसी और question का आंसर करने की कोशिश करते हैं। Java is a good programming language, yes, यहाँ पे कर देता हूँ Java is evergreen programming language, इतना कर देता हूँ। सबमिट करूँगा तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमें question दिख रहे हैं और यहाँ पे क्वेश्चंस की पूरी लिस्ट भी दिख रही है। ऑलराइट, सो नेक्स्ट वाले पार्ट के अंदर हम लोग क्या करेंगे, कुछ और क्वेश्चंस ऐड करेंगे यहाँ पे। आ, मैं इसको ऑफलाइन कुछ क्वेश्चंस को ऐड कर लूँगा, उनके आंसर्स वगैरह कर दूंगा, ताकि थोड़ी सी हमें कॉम्प्लेक्सिटी दिखे यहाँ पे। आफ्टर दैट हम लोग यहाँ पे कैटेगरीज दिखाएंगे, कैटेगरीज को ऐड करने वाली चीज़ें वो भी रखेंगे। So thank you so much. इसमें कुछ डाउट, कुछ कन्फ्यूजन है मुझे कमेंट सेक्शन में पूछो, एंड प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट सेक्शन में फीडबैक देना ये बिल्कुल मत भूलना। ये आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है, बट इससे मुझे बहुत वैल्यू मिलती है। ये मेरा जी पे का एंड पेटीएम का डोनेशन नंबर, अगर आप डोनेशन करना चाहते हो। Thank you guys, thank you so much.